आइए शुरू करते हैं दोस्तों। English literature five semester में Paper-1st है और इसमें हम शुरू करेंगे आज माइनर, जो आपका mid term exam होने वाले हैं। तो mid term exam किस तरीके से होगा English literature का, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और इसमें आपको दोनों पेपर के क्वेश्चन समझा दे रहे हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आएँगे और कैसे कैसे लिखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको आज की वीडियो में मिलेंगी। तो इसी साथ में आप वीडियो के साथ में जो लास्ट तक जुड़े रहिएगा, दोस्तों में शेयर करते रहिएगा। और आइए देखते हैं, सबसे पहले आपका आएगा जो introduction. Introduction very most important point है प्रत्येक क्वेश्चन आंसर के लिए, जो कि हम चाहे Hindi में लिखें या हमारा सब्जेक्ट English का हो या फिर किसी भी सब्जेक्ट का, अगर हम फाइव सेमेस्टर में अगर हल करते हैं, क्वेश्चन दे रहे हैं, एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं, तो इंट्रोडक्शन यानी कि इसको प्रस्तावना कहते हैं या फिर कह सकते हैं परिचय भी, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें आपके दो तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, जो कि बीस नंबर का आपका रहेगा और पाँच नंबर का आपकी जो फाइल है या फिर प्रोजेक्ट फाइल मैडम बनवाएंगे, आपके प्रोफेसर बनवाएंगे। तो इस तरीके से आपके पच्चीस नंबर हो जाएंगे और सेवेंटी फाइव नंबर का आपका होगा रिटन एग्ज़ाम, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो इसमें आपका पहला है कि attempt any one long question, यानी कोई भी आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है out of two from section A and B. जो एक सेक्शन ए है उसमें से आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे लॉन्ग, दो में से एक आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा और उसमें से किसी एक का आपको आंसर बनाना है जो कि सेक्शन ए में दिया होगा। सेकंड पॉइंट हमारा क्या कहता है, सेकंड पॉइंट है attempt any two short question out of three from section B. जो सेक्शन बी है उसमें तीन क्वेश्चन दिए होंगे, उनमें से कोई भी आपको दो अटेम्प्ट करने हैं, यानी दो शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन को, आप देख लीजिए किस तरीके से आपका रहेगा। तो सेक्शन ए हमारा है, सेक्शन ए, सेक्शन ए में क्या है क्वेश्चन हमारा फर्स्ट है, give a critical analysis, analysis या फिर क्रिटिकल एप्रिसिएशन, ठीक है, एप्रिसिएशन दोनों का सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। Of Plato's famous book the Republic book seventh, इनकी जो पब्लिक जो बुक है द रिपब्लिक बुक सेवन, जिसे प्लेटो ने लिखा है, इसका आपको क्रिटिकल एनालिसिस करना है। तो ये आपके लिए कैसे करना है मैं बता दूंगा, और बाकी आपके लिए कुछ पॉइंट हम बता देंगे अगले वीडियो में कि आपको कैसे करना है, इसके आंसर की कीवर्ड बता देंगे, उधर डाल के आप अच्छे से आंसर लिख पाएंगे और अच्छे से आपको नंबर भी मिलने के चांसेस रहेंगे। क्वेश्चन हमारा इसमें सेकंड है, what were the characteristics, characteristics of romantic age. Characteristics के होता है कि जो रोमांटिक एज है, रोमांटिक एज की विशेषताएं क्या हैं, ठीक है।
तो उसके बारे में लिखना है। तो यहाँ पर ये दो क्वेश्चन आपके लॉन्ग हैं, इन दोनों में से किसी भी एक क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट कर लेना है। तो इस तरीके से आपके जो है एग्ज़ाम होंगे। और ये एग्ज़ाम जो वीडियो आज का है ये mjp के लिए भी है और अदरवाइज किसी भी University एग्ज़ाम चल रहा है इस समय तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है यदि आपके पास English, English literature है semester 5 में। आइए अब देखते हैं सेक्शन बी। तो सेक्शन बी जो है इसमें दिया हुआ है आपका, ये हमारा सेक्शन बी रहा। तो इसमें पहला क्वेश्चन है what is the dramatic monologue. ठीक है, ड्रामेटिक मोनोलॉग ये मैंने आपके लिए, अ, पिछले सेमेस्टर में पढ़ाया है, फर्स्ट में भी रहा है और थर्ड में भी रहा है। तो वहाँ से जाके अगर आप देखेंगे तो इसका आंसर आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं यानी कि ड्रामेटिक लोग है क्या, ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है। ठीक है, तो इसे आप वहाँ से देखेंगे इसका आपका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इसी में सेकंड, सेकंड कह रहा है what are the chief features of the age of Chaucer. जो चौसर एज है उसके फीचर्स क्या हैं। ठीक है, तो जो इसमें आपकी यूनिट है, अ, फाइव, फाइव यूनिट में जो चौसर के बारे में पढ़ाया गया है तो उसके बारे में आप वहाँ से इसके आंसर ले सकते हैं और उसका आंसर बना सकते हैं एज ऑफ चौसर का। तो चौसर के बारे में ही आपको लिखना है, फीचर्स क्या विशेषताएं हैं वो इसमें लिखनी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है इसी में, वो है डिस्कस। ठीक है, डिस्कस यानी कि आप उसमें डिस्कशन कीजिए, कन्वर्सेशन कीजिए कि Oedipus Rex as a tragic hero. जो ओडिपस रेक्स जो आपका ड्रामा था प्ले मैंने पढ़ाया है, वीडियो अपलोड किए हैं और इसके आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथ में मैंने दोनों पेपर के अपलोड कर दिए हैं। तो प्ले स्टोर पर आकर वीडियो जरूर कीजिएगा, वहाँ पर आपके लिए कई वीडियो बहुत सारे मिल जाएंगे और आज ये भी वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो ओडिपस रेक्स जो है एक यही टाइटल है, इसी नाम से आपका कैरेक्टर है, ट्रेजिक हीरो है। ट्रेजिक यानी कि ट्रेजेडी से रिलेटेड है, यानी कि दुखांत हीरो है, या फिर कह सकते हो कि ट्रेजिक हीरो यानी कि ट्रेजेडी, कॉमेडी नहीं है, ट्रेजेडी है, यानी दुखांत नाटक है ये। तो उसके बारे में आपको बताना है। तो ये पे रहा था आपका Paper-1st, ये आपका Paper-1st था और फर्स्ट हमने आपको समझा दिया है। अब इसी के साथ में हम करेंगे सेकंड पेपर को स्टार्ट। ठीक है, तो ऐसे सेकंड पेपर भी आपका है, तो आइए देखते हैं इसको। ये रहा आपका सेकंड पेपर, सेकंड पेपर ये रहा English literature. और सेकंड पेपर हम क्या पढ़ेंगे, fiction. आपको नाम भी याद होना चाहिए। और फर्स्ट में हमारा था classical literature, ठीक है, and history of English literature, ये फर्स्ट पेपर था हमारा। और अब बात करेंगे हम सेकंड पेपर की। सेकंड पेपर में fiction पढ़ेंगे हम, यानी कि शॉर्ट स्टोरी रिलेटेड रहेगा। इंट्रोडक्शन, इसमें क्या करेंगे हम, सबसे पहला आपका पॉइंट है attempt any one long question.
Out of two from section A, यानी कि दो सेक्शन में आपके हैं ए और बी। तो सेक्शन ए में आपको मिलेंगे लॉन्ग क्वेश्चन, दो क्वेश्चन दिए होंगे आपको, कोई भी एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, फर्स्ट या सेकंड कोई भी आप करेंगे। सेकंड आप इसमें जो गाइडलाइन है वो ये है, attempt any two short question out of the three from of section B. Section B में आपके लिए मिलेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। तो मैंने शॉर्ट सबका वीडियो, इसका वीडियो बना हुआ है जो प्ले लिस्ट में अपलोडेड है, वहाँ जाके आप देखिएगा। English literature में बहुत सारे वीडियो अपलोडेड है और भी कई सब्जेक्ट में पढ़ा रहा हूँ, semester 5 के, थर्ड के भी अपलोडेड हैं और आपका फर्स्ट भी अपलोडेड है। बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, वहाँ पे आप विजिट कर लीजिएगा, कीजिए जाके और दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो आइए अब देखते हैं सेक्शन ए आपका Paper-1st में। तो paper sorry second, second paper में fiction में पहला क्वेश्चन इसमें है डिस्कस हार्डीज पैसिमिस्टिक, ठीक है, pessimistic philosophy in the novel far from the the madding crowd, ठीक है, far from the madding crowd ये नॉवेल का नाम है जिसके राइटर हैं हार्डीज, ठीक है, इनके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दूसरा है, दूसरा क्वेश्चन है discuss the theme of love and marriage. Love and marriage ये भी एक नॉवेल है, इसकी थीम क्या है, जो कि लव एंड मैरिज के आधार पर जो नॉवेल है वो है प्राइड एंड प्रेजुडिस, ठीक है, pride and prejudice very most important and interesting novel है ये। तो इसमें से इन दोनों में से किसी एक के लिए आपको लिखना है, मतलब आपको इसमें डिस्कस करना है, थीम बतानी है। अगला क्वेश्चन आपका है सेक्शन बी। तो सेक्शन बी में आप देखेंगे शॉर्ट क्वेश्चन, और शॉर्ट क्वेश्चन सेक्शन बी में तीन है, इन तीनों को देख लेते हैं। सबसे पहला है व्हाट इज़ नॉवेल, नॉवेल क्या है, तो इसके बारे में आपको आंसर देना है। आप अगर इसको नहीं देना चाहते तो second what is the junk fiction, junk fiction क्या है इसको करिए आप। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते तो आप कर सकते हैं व्हाट इज़ Science fiction, यानी यहाँ पर आपकी junk fiction, science fic-, Science fiction, तो ये कुछ टाइप्स ऑफ सब fiction है। तो ये तीन है, तीन में से कोई भी आपको दो आंसर, दो के आंसर देना है। तो इस प्रकार आपको mid term यानी कि जो एग्ज़ाम आपके स्टार्ट हो चुके हैं, क्योंकि लगभग सारे कार्यक्रम हो गए हैं, जहाँ भी mjp University से रिलेटेड है, यानी Rohilkhand University से रिलेटेड क्वेश्चन जो भी एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज साथ साथ अन्य University में भी इंपॉर्टेंट रहेगा, जहाँ पर भी इस तरीके का अगर आप इस समय एग्ज़ाम चल रहा है तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आई होप, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आपको निरंतर अपडेट मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इनकी कीवर्ड के अनुसार, और जो आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं एग्ज़ाम की डेट वाइज आपके वीडियो परमानेंट आते रहेंगे। और दोस्तों के साथ आप जुड़ते रहिएगा और ख़ुद भी जुड़िएगा, शेयर करते रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.